डीडवाना जिले के नजदीकी मकराना उपखंड क्षेत्र के मनाना के पास स्थित मोखमपुरा में 31 अक्टूबर की रात्रि को बदमाशों के द्वारा घर की दीवार फांदकर घर में घुसकर वाहनों के साथ तोड़फोड़ कर वाहनों को आग के हवाले किया। साथ ही घर मालिकों के साथ भी मारपीट की, जिसमें एक व्यक्ति घायल हुआ है, जिसका जयपुर में उपचार जारी है। साथ ही बदमाशों के द्वारा घर में लक्ष्मी पूजा के पास रखे जेवरात नकदी पर भी हाथ साफ किया है। घर की लाइट काटकर बदमाशों ने इस वारदात को अंजाम दिया है। वारदात के बाद में पूरा परिवार डर के साए में जी रहा है। एवं इस घटना को लेकर परिवार वालों ने एक ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपकर उचित कार्रवाई अपराधों की गिरफ्तारी की मांग की है। उचित कार्रवाई अपराधियों की गिरफ्तारी नहीं होने पर 7 नवंबर को समाज परिवार जनों के द्वारा जिला पुलिस अधीक्षक डीडवाना कुचामन कार्यालय के बाहर धरने की भी चेतावनी दी गई है। दिए गए ज्ञापन में बताया है 31 अक्टूबर रात्रि बारह दशमलव तीन शून्य बजे की बात है कि परिवार के सभी घर में खाना खाकर सो गए थे कि एकदम बाहर आवाज आई तो मकान से बाहर आकर देखा तो मकान की चारदीवारी के अंदर रात्रिकालीन गृह भेदन करके परिवार को जान से मारने के इरादे से हाथों में लाठियां, फरसी, हॉकी लेकर बदमाश घुस गए, जो अमित सिंह पुत्र गुलाब सिंह, शिवराज सिंह पुत्र लक्ष्मण सिंह, शक्ति सिंह पुत्र करण सिंह, प्रवीण सिंह पुत्र करण सिंह, प्रदीप सिंह पुत्र भूपेंद्र सिंह निवासीगण टांका की धानी मनाना, कुलदीप सिंह निवासी चावंडिया, अभी सिंह निवासी लोरोली, राहुल सिंह निवासी राजलिया, सोनू सिंह निवासी राथलिया, अरविंद सिंह निवासी लोरोली, बबलू सिंह निवासी लोरोली, गोवर्धन सिंह निवासी लोरोली व दस माइनस पंद्रह अन्य व्यक्ति थे, जिनको देखते ही पहचान सकते हैं, जो सभी हथियारों से लैस थे। घर में खड़ी गाड़ियां स्कॉर्पियो को तोड़फोड़ कर रहे थे एवं एक ट्रैक्टर खड़ा था, उसको भी तोड़फोड़ कर रहे थे। उक्त लोगों ने स्कॉर्पियो गाड़ी को आग लागकर जला दिया व ट्रैक्टर को भी जला दिया। साथ ही घर में एक बुलेट मोटरसाइकिल, स्प्लेंडर बाइक व स्कूटी में भी तोड़फोड़ करके क्षतिग्रस्त कर दी। एवं सुखदेव दिलीप एकदम बाहर निकला तो उक्त लोगों ने जान से मारने की नीयत से हमला किया, जिससे सुखदेव के मुंह पर जान से मारने की नीयत से गंभीर चोट फरसी की मारी व दिलीप पर भी पेट्रोल फेंककर हमला किया एवं जान से मारने की नीयत से हमला किया, जिससे गंभीर चोटें आई व उक्त सभी लोग जानलेवा हमला किया व हमारे को खत्म करने के इरादे से उक्त लोगों ने साजिश रचकर रात्रि को गंभीर हमला किया व घर में लगा सी सी टीवी कमरे का डी वी आर भी खोलकर ले गए व घर में विद्युत कनेक्शन काटकर हमला कारित किया।
सभी उक्त लोग नाम से पुकार कर अलानिया कह रहे थे कि रात्रिकालीन है, कोई छुड़ाने के लिए नहीं आएगा, पूरे परिवार को जान से खत्म कर दो। गन जैसे फायर की आवाज आ रही थी, जिससे पड़ोसी रविंद्र विश्नोई पुत्र सुखाराम, हनुमान सिंह पुत्र भंवर सिंह, धन्नाराम पुत्र जीवनाराम, हनुमानाराम पुत्र रामेश्वरलाल इत्यादि ने आकर उक्त लोगों को रोका। तब उक्त लोग मौके से भागे। उक्त सभी चार माइनस पाँच वाहन कारे व कंपेर व तीन चार मोटरसाइकिल पर आए थे एवं मौके पर एक मोटरसाइकिल को छोड़कर चले गए थे। उक्त सभी मुलजिमानों ने षड्यंत्र रचकर जान से मारने के इरादे से इकट्ठे होकर रात्रिकालीन मकान का दरवाजा बंद होते हुए भी दीवार फांदकर घर में घुसकर हमारी गाड़ियों को जला दिया व हमें आवाज आने पर बाहर निकलते ही उक्त सभी मुलजिमानों ने जान से मारने की नीयत से हमला कारित किया, जिससे हमारे गंभीर चोटें आई। उक्त लोगों ने हमारे घर में घुसकर लक्ष्मी पूजा के लिए जो आभूषण सोने के एक देवटा, एक सोने की आड़ व दूसरी थाली डेढ़ लाख रुपए नकद इत्यादि भी लूट के इरादे से ले गए। उक्त लोगों ने तांडव मचाकर आपराधिक कृत्य कारित किया है, जिससे मेरा पूरा परिवार भयभीत है। ज्ञापन देने वालों में इंद्राज कुलदीप, लक्ष्मण सिंह, सुरेंद्र, मुकेश, महेंद्र, माधाराम आदि मौजूद रहे।
तीस तारीख को रात साढ़े बारह बजे चालीस पचास लोग मेरे घर के बाहर आके हमला किया। जिन जिस टाइम वो आए हम बाहर निकले तो उनके पास लाठियाँ, परसी, धारदार हथियार थे और पेट्रोल, तेजाब जैसे कुछ अन्य पदार्थ भी उनके पास थे जो जिससे हमारे ऊपर उन्होंने हमला किया। उसके बाद में हम हमारी जान बचाने के लिए छत पर चढ़ गए। उसके बाद में वो लोग घर के अंदर घुस के सोने के कुछ जेवरात और नकदी लेकर वहाँ से हमारी गाड़ियों को जलाकर और पूरी गाड़ियों को फोड़ दी। एक बुलेट, एक स्कॉर्पियो, एक ट्रैक्टर और एक स्प्लेंडर प्लस, सारी गाड़ियों को में से तीन गाड़ी को जला दी और एक ट्रैक्टर भी जला दिया, जेवरात ले गए।
जला और गहना जेवरात सारे
और उस हमले के अंदर मेरा छोटा भाई और बहुत तरीके से घायल हो गया है, जिसके मुंह पर चोट आई है, जिसकी चोट परसी से वार की है, वो अभी जयपुर भर्ती है, बहुत गंभीर रूप से घायल है, इलाज चल रहा है।
इलाज चल रहा है।
ये घटना मनाना के अंदर मोखमपुरा चौराहे पर हुई थी,
मकराना।
जिला तहसील जिला।
मकराना, जिला नागौर। हाँ।